गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Moni, welcome to home study channel. आज आपका वीडियो लेकर आए exercise six C. Six C में वन टू सिक्स तक बता दिए थे, सेवन से लेकर चल रहे हैं। वन टू सिक्स तक कोई प्रॉब्लम नहीं था, आपका कोई कमेंट्स नहीं आया, इसलिए हम चलो उसमें से कोई बताने के लिए तो है ही नहीं, जब सारा बन बन ही गया तो उसमें से क्या बताना। चलिए आगे चलते हैं, सेवन टू इलेवन। बस आपको ज़्यादा नहीं दे रहे हैं, पाँच या छः मैथ रोज़ देते हैं पर डे बनाने के लिए। आप आज आपको सात से लेकर ग्यारह तक बनाने के लिए, ग्यारह तक बनाने के लिए दे रहे हैं। इसमें से आपको हर एक क्वेश्चन को हम हिंदी करके समझाएंगे, जैसे वन टू सिक्स तक में हम समझाए थे। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन को ले लिए हम। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहा है, हम यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन बताएंगे इसको समझा भी देंगे कैसे कैसे बनेगा, ठीक है। अगर हम आपको एक बार दो बार समझा देंगे तो उसको आप खुद से बना लेंगे। फाइंड बोल रहा question, find two number such that one of them exceeds the other by eighteen and their sum is ninety two. यहाँ पे बोलते हैं, हम पिछला क्लास में भी बताए थे, पहले भी आपको बताएं कि एक्सीड मतलब होता है बढ़ना, एक्सीड मतलब होता है बढ़ना और रिड्यूस मतलब होता है घटना। तो जब हम एक्सीड मतलब किसी चीज़ के लिए जब बोलने के लिए बोलते हैं कि एक्सीड मतलब बढ़ रहा है, अब ये नहीं कि जहाँ पे एक्सीड आया वहाँ पे हम ऐड कर देंगे, नहीं, जहाँ पे एक्सीड रहेगा बोलचाल की भाषा में हम बढ़ना बोलते हैं, लेकिन जब उसको आइए सॉल्यूशन के रूप में हम उसको माइनस करते हैं, सबस्ट्रैक्ट करते हैं, घटाते हैं। तो यहाँ बोल रहा है कि फाइंड टू नंबर्स, कोई दो संख्या है, सच that इस प्रकार वन ऑफ देम एक्सीड्स, उसमें से एक संख्या बढ़कर द अदर बाई एटीन, एक संख्या बढ़कर कितना हो जा रहा है, अठारह हो जा रहा है, and their sum is ninety two, और उसका सम कितना है, नाइन्टी टू है। तो हम लेंगे कोई एक संख्या लिए, let the num let the other number भी ले लेंगे एक्स, उसमें बोल रहा है कि एक्सीड कर रहा है, एक्सीड मतलब क्या होता है, बढ़ना होता है, लेकिन हम वहाँ पे बढ़ना नहीं, माइनस का साइन डालते हैं। तो यहाँ पे माइनस डालेंगे, कितना बढ़कर हो जा रहा है, अठारह, और बराबर इसका सम कितना है, नाइन्टी टू। अब इसको हम बनाएंगे, ये तो आपका क्या हो गया, इक्वेशन बनकर तैयार हो गया। तब हम इसको लिखेंगे x बराबर नाइन्टी टू प्लस एटीन हो जाएगा, x बराबर यहाँ पे कुछ आपका वैल्यू आएगा, जो वैल्यू आएगा और x का वैल्यू निकल जाएगा आपका। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर सेवन आप बना लेंगे। तो जब आपको सेवन समझ में आ गया तो आप बना लीजिएगा seven. Question number eight, question number eight में भी उसी तरह है, एट बोल रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपको एट बोल रहा है, one out of two numbers is thrice the other. बोल रहा है one out of two numbers is thrice the other if their sum is one twenty four, find the number. बोल रहा है एक कोई नंबर है, एक कोई नंबर है, एक दो कोई नंबर है, वो बोल रहा है कि one out of two numbers is thrice the other. जो पहला नंबर है वो दूसरा का कितना गुना है? तीन गुना है। यहाँ पे थ्राइस बोल रहा है ना, कहाँ गए, एक मिनट, यहाँ पे आपको थ्राइस जो क्वेश्चन बोल रहा है, यहाँ पे जो थ्राइस क्वेश्चन बोल रहा है कि दूसरा का तीन गुना है, थ्राइस यानी कि थ्री एक्स, दूसरा का तीन गुना है। If their sum is one twenty four और दोनों का सम कितना हो जा रहा है एक सौ चौबीस, तो फाइंड द नंबर, नंबर बताएँ। तो पहले हम इसका ये कर लेंगे, अदर संख्या को कितना ले, ले लेंगे, अदर संख्या कितना है एक्स है, ठीक है। अदर संख्या जब एक्स है तो एक्स और उसका बोल रहा है देयर सम इज एक सौ चौबीस, थ्राइस बोल रहा है कि थ्री एक्स। पहले तो हम अदर को ले लेंगे कितना, अदर संग अदर नंबर बराबर एक्स, और थ्राइस जो नंबर बराबर कितना हो जाएगा, थ्राइस नंबर बराबर थ्री एक्स हो जाएगा, थ्राइस नंबर कितना होगा थ्री एक्स, और बोथ सम बराबर कितना वन ट्वेंटी फोर, एक सौ चौबीस है। जब हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखेंगे प्रश्न से, तो हम यहाँ पे कैसे बनाएंगे, प्रश्न से लिखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री एक्स बराबर, देखिए यहाँ पे लिख रहे हैं हम थ्री एक्स बराबर अदर नंबर, अदर नंबर को हम कितना लिए थे, एक्स लिए थे, अदर नंबर का सम है ना, इसी का सम एक सौ चौबीस है, तो एक्स प्लस एक सौ चौबीस इस तरह हम कर लेंगे। इस तरह भी इक्वेशन ये बन गया, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री एक्स, एक्स इधर पर इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा थ्री एक्स माइनस एक्स बराबर एक सौ चौबीस, टू एक्स बराबर एक सौ चौबीस, एक्स बराबर आपका कुछ आंसर इसमें आ जाएगा काट पीट कर। इस तरह आप क्वेश्चन नंबर एट को बना लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एट समझ में आ गया तो आप बना लेंगे। चलें question number nine, question number nine बोल रहा है, नाइन में बोल रहा है बाबू देखना, find two numbers such that one of them is five times the other and their difference and their difference is one thirty two. बोल रहा है कि, कि कोई दो संख्या है जिसमें से one of them is five times, जिसमें से एक संख्या कितना गुना है, पाँच गुना है। यहाँ पे फाइव टाइम्स बोल रहा है, एक संख्या कितना गुना है, पाँच गुना है। किसका पाँच गुना है, फाइव टाइम्स द अदर, दूसरे का पाँच गुना है। जो पहली संख्या है वो दूसरे का कितना गुना है? पाँच गुना है। And their difference is one thirty two, और दोनों का डिफरेंस कितना? एक सौ बत्तीस है। डिफरेंस मतलब क्या होता है? माइनस होता है। तो आप इसका इक्वेशन खुद से बनाइएगा। अभी तक सारे इक्वेशन हम लगभग बना दिए हैं, तो आप इसका इक्वेशन क्वेश्चन नंबर नाइन का इक्वेशन बना लीजिएगा। एक बार क्वेश्चन को फिर से समझा रहे हैं। बोल रहा है find two number such that one of them is five times the other and their difference is one thirty two. जो एक संख्या है वह दूसरे संख्या का कितना गुना है? पहली संख्या जो दूसरी संख्या है कितना गुना है? फाइव टाइम्स है, यानी फाइव एक्स हो जाएगा। और दोनों का डिफरेंस, दोनों का माइनस कितना है? वन थर्टी टू है। तो आप इस, आप इसका इक्वेशन खुद से सोल्व तैयार कीजिएगा और आप इसका इक्वेशन खुद से बनाकर और एक्स का वैल्यू निकालिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन क्लियर हो गया। चलिए आते हैं टेन में। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पे बोल रहा है the sum of two consecutive even number is seventy four, find the other. Even number और ऑड नंबर पता है हम कोई, हम ये जब कोई संख्या लेते हैं वन, मान लेते हैं one two three four dot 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 ten, ठीक है। यहाँ पे हमको ऑड नंबर इवन नंबर कैसे पता चलता है? अल्टरनेट करके ऑड इवन होता है। ये ऑड हो जाएगा तो ये इवन हो जाएगा, ये ऑड हो जाएगा तो ये इवन होगा, ऐसे होता है ना ऑड इवन। तो आप इस तरह बोल रहा है कि the sum of two consecutive even number, consecutive मतलब होता है यहाँ पे जो कंस्क्यूटिव दिया हुआ है ये कंस्क्यूटिव, कंस्क्यूटिव मतलब होता है लगातार, कंस्क्यूटिव मतलब होता है लगातार, लगातार होता है। बोल रहा है कि दो कंस्क्यूटिव इवन नंबर is है seventy four, find the number. बोल रहा है कि टू कंस्क्यूटिव नंबर का सम सेवेंटी फोर है तो नंबर बताइए एक्स का नंबर कितना होगा। तो दो कंस्क्यूटिव इवन नंबर लीजिएगा, अब आपको खुद से लेना है कि हम इवन नंबर में कितना लेंगे कंस्क्यूटिव इवन नंबर में, तो आप इसका भी इक्वेशन खुद से बना लेंगे। चलिए question number eleven, question number eleven यहाँ पे बोल रहा है, बोल रहा है कि the sum of three consecutive odd number, just like question number ten के तरह बोल रहा है कि the sum of three consecutive odd number is twenty one, find the number. इसमें भी तीन, उसमें दो कंस्क्यूटिव, ये इवन नंबर पूछ रहा था, इसमें तीन कंस्क्यूटिव ऑड नंबर पूछ रहा है और उसका बोल रहा है कि सम बताइए कितना है। तो इसको हम सोल्व आपको करके बताए हैं। एज फॉर एग्जांपल जैसे हम ये सोल्व किए हैं इसी तरह बिल्कुल आपको वहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन को बनाना है।
देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन हम यहाँ पे सोल्व किए हैं। सॉरी थोड़ा सा ये हो गया, ब्लर हो गया है। यहाँ पे देखिए लेट द फ़र्स्ट, यहाँ पे लिखेंगे फ़र्स्ट लाइन में लिख लेंगे let the first consecutive odd number बराबर एक्स प्लस वन हो जाएगा, फर्स्ट कंसेक्यूटिव ऑड नंबर हो जाएगा एक्स प्लस वन। उसी तरह लिखेंगे सेकंड कंसेक्यूटिव ऑड नंबर बराबर x plus three, third consecutive odd number बराबर एक्स प्लस फाइव। हो गया, तीन ही ठो ना पूछा है, तीन ठो हो गया ना। यहाँ पे लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न से। अब इसका इक्वेशन लिखेंगे हम, x plus one plus x plus three plus x plus five. हमें सबको प्लस में इसलिए किए हैं कि बोल रहा है कि तीनों का सम ट्वेंटी वन है, तो सम यानी कि जोड़ेंगे तीनों को, हम तीनों को क्या किए हैं, जोड़े हैं, और तीनों को जोड़कर कितना हम इधर बराबर ट्वेंटी वन। इसको सोल्व करेंगे, इसमें एक्स कितना है, एक दो और तीन, दोनों तीनों प्लस में है तो थ्री एक्स हो जाएगा। यहाँ पे लिखे हैं थ्री एक्स और उसके बाद अंक को जोड़ लेंगे जो कांस्टेंट है फाइव थ्री एट और वन नाइन, प्लस का नाइन बराबर ट्वेंटी वन जैसे था उसको वैसे ही छोड़ दिए हैं। अब यहाँ पे आगे लिखते हैं, यहाँ पे थ्री एक्स बराबर ट्वेंटी वन, ये प्लस में इधर था नाइन, इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ना, क्योंकि ये दोनों लाइक टर्म है इसीलिए इधर कर दिए हैं। ट्वेंटी वन माइनस नाइन, इस लाइन में नेक्स्ट लाइन में किए हैं थ्री एक्स बराबर ट्वेंटी वन में से नाइन को माइनस करेंगे तो ट्वेल्व बचेगा। एक्स बराबर ट्वेल्व से थ्री, ट्वेल्व में थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितने बार में कट जाएगा, फोर बार में, थ्री फोर जो ट्वेल्व होता है, यानी एक्स का वैल्यू आपका कितना आया, फोर आ गया। तो ये तो एक्स का वैल्यू फोर आया है ना, आपको first second third consecutive number जो पूछ रहा था उसको तो निकालेंगे हम। हम यहाँ पे जो एक्स का वैल्यू फोर है यहाँ पे लिखेंगे हेंस, इस प्रकार फर्स्ट कंसेक्यूटिव नंबर बराबर एक्स प्लस वन हम जो यहाँ पे माने थे, हम यहाँ पे लिखेंगे एक्स प्लस वन, तो एक्स का वैल्यू आपका कितना आया है, फोर आया है, तो फोर प्लस वन बराबर फाइव, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड कंसेक्यूटिव नंबर वहाँ पे कितना लिए थे क्वेश्चन में, एक्स प्लस थ्री था, तो यहाँ पे फोर प्लस थ्री लेंगे यानी सेवन हो जाएगा। और उसी तरह थर्ड कंसेक्यूटिव नंबर बराबर कितना लिए थे, एक्स प्लस फाइव, तो एक्स का वैल्यू कितना है, फोर, फोर प्लस फाइव बराबर नाइन, तो हो जाएगा फर्स्ट कंसेक्यूटिव फाइव और सेकंड सेवन और third nine, five seven nine ये कंसेक्यूटिव क्या है, ऑड नंबर या इवन नंबर है, तो कंसेक्यूटिव ऑड नंबर है। इस तरह करके आप बना लीजिएगा इवन वाला। क्वेश्चन नंबर इलेवन समझ में आ गया होगा, तो क्वेश्चन नंबर टेन बिल्कुल ईजी से बन जाएगा, इजी वे में आपका बन जाएगा। इसी तरह जैसे जिस तरह हम क्वेश्चन नंबर इलेवन बनाए हैं बिल्कुल सेम उसी तरह क्वेश्चन नंबर टेन भी बन जाएगा। बस उसमें फ़र्क इतना रहेगा कि इसमें हम ऑड संख्या लिखे हैं, उसमें आपको इवन संख्या लिखने के लिए, इवन नंबर लिखने के लिए होगा। तो आप ऑड इवन नंबर को पता कर लेंगे, ऑड किसको बोलते हैं, इवन नंबर किसको बोलते हैं। उसमें से कोई हम दो संख्या को इवन और कोई दो संख्या को हम ले लेंगे इवन नंबर, अब चलिए यहाँ पे आज का हम होमवर्क दे रहे हैं आपको, बस सिक्स सिक्स तक तो देनी, दे दी थी बनाने के लिए आपको। सेवन टू इलेवन, सात से लेकर ग्यारह तक आपको नेक्स्ट होमवर्क रहेगा। और अब ऐसा नहीं कि हम पूरा इक्कीस तक बना लिए हैं तो अब नहीं बनाएंगे, इसको कम से कम आप समझिए जहाँ तक आपको समझाया जा रहा है अच्छे से। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम आपका आगे एक्सरसाइज में चलेंगे। और क्लास सिक्स पढ़ने पर बिल्कुल आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं क्योंकि कोई कमेंट्स कुछ नहीं आपका आ रहा है, कोई पूछने के लिए नहीं। इतने तो आप लोग ये नहीं है कि कोई भी आपका सारा जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं सारा समझ में आ जा रहा है, क्योंकि पढ़ाए हैं तुमको पता चल रहा है कि उसमें बच्चे कैसे कैसे हैं। अब ऐसा नहीं कि जो हम वन टू सिक्स तक क्वेश्चन बता दिए पिछला में, नाइन सी का पिछला वीडियो में वन टू सिक्स तक क्वेश्चन बताए थे, उसमें आपको सारा का सारा सॉल्व हो गया है। बहुत से बच्चे से सॉल्व नहीं हुआ होगा, लेकिन अब आपका कमेंट्स नहीं आया तो इसलिए हम नहीं बताएं, खुद से क्या बताएं। पूरा अगर शुरू से बताते तो हमको पूरा रिपीट फिर से करने पड़ता। जो बना लिए उनके लिए अच्छा है, जो नहीं बनाए बाबू कम से कम जो वीडियो भेजा जा रहा है उसको पहले ध्यान से सुनिए। अब ऐसा नहीं कि वीडियो जा रहा है तो उसको डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है डाउनलोड करिएगा, लेकिन जो वीडियो जा रहा है तो पहले उसको ध्यान से सुनिए। ज़्यादा आपका टाइम नहीं रहता है, बीस इक्कीस मिनट का जो हम वीडियो भेजते हैं उसको ध्यान से सुनिए कंटिन्यूअसली एकदम, और सुनने के बाद आप खुद से उस एक्सरसाइज को खुद से सोल्व कीजिए, आपको कहीं पे दिक्कत नहीं होगी, कहीं पे नहीं फंसोगे। तो ठीक है, आज का वीडियो बस इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो अगर चाहिए आपको तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करना, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही, थैंक्स.